Hello students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि मैं लगातार अपने जूनियर सुपर टेट के स्टूडेंट्स के लिए वीडियो दे रहा हूं और मैं विलियम शेक्सपियर से लेकर लग चौदह वीडियोस आपको दे चुका हूं। चौसर साहब से कनेक्टेड मैंने वीडियोस दिए हैं। कल मैं एक नए राइटर का वीडियो आपको लूँगा, नाम है जॉन मिल्टन। लेकिन जैसा जूनियर सुपर टेट के स्टूडेंट के लिए मैंने अपना एक वीडियो दिया था कि सिलेबस वाला जो वीडियो दिया था उसमें मैंने बताया था आपको 25 मार्क्स का आपका हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर भी आएगा। और जब मैं हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर की बात करता हूं तो जहां से अंग्रेजी साहित्य का इतिहास आरंभ हुआ है तो वो हमारा टाइम है इंग्लिश रेनेसा। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइम है उसमें उसको हम कहते हैं इंग्लिश रेनेसा। तो आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं इंग्लिश रेनेसा का, और मैं आपसे गारंटी लेता हूं कि अगर रेनेसा से कनेक्टेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, वैसे जहां तक मैं पढ़ा हूं, जहां तक मैं जानता हूं अंग्रेजी साहित्य को, तो रेनेसा से कनेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए ज़रूर पूछा जाएगा, क्योंकि 25 नंबर में 25 मार्क्स के लिए सिर्फ और सिर्फ आपका हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर पूछा जाना है। तो आज मैं 30 question related only to Renaissance आपके लिए लेकर आया हूं, और मुझे पूर्ण विश्वास है कि यदि आप इन 30 क्वेश्चंस को याद कर लेंगे, ध्यान से मेरा वीडियो लास्ट तक देखेंगे, तो आप एग्जाम में अपने लिए नए मार्क्स ऐड कर लेंगे। ठीक, सो डायरेक्ट मैं अपना वीडियो स्टार्ट करता हूं। और मैं एक बात यहाँ एक सेकंड आपसे फिर लेता हूं, मैं रेनेसा पीरियड को लेकर एक वीडियो दे चुका हूं, और जिसने मेरा वीडियो रेनेसा पीरियड का नहीं देखा है वो मेरे चैनल के लाइब्रेरी में जाकर, जहां मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे रखे हैं, वहां जाकर आसानी के साथ देख सकता है, और उसी के आधार पर मैंने ये क्वेश्चंस आपके लिए बनाए हैं जो कि कई पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। So now let's start today's video is, and the first question is, who first used and defined the term Renaissance?
आपसे पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, who first used and defined the term Renaissance, यानी कि किसने रेनेसा शब्द को सबसे पहली बार डिफाइन किया, परिभाषित किया और किसने रेनेसा शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया। तो उसके लिए चार ऑप्शन आपके सामने मैं रखता हूं, A Shakespeare, B Chaucer, C Jules Michelet and D Arnold. And the right answer is C Jules Michelet. Now the next question is, in which year the term Renaissance was first used by Jules Michelet? यानी कि जो हमारा बंदा जूल्स मिकेलेट है, जिसने कि सबसे पहली बार रेनेसा शब्द का इस्तेमाल किया, तो आपसे प्रश्न दूसरा यहीं से बनता है कि आखिरकार जूल्स मिकेलेट ने किस वर्ष में ये शब्द जो है वो पहली बार यूज किया था। Your options are A 1855, B 1875, C 1885 और D 1895। And the right answer is 1855, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही है। Now the third question is, in which work the term Renaissance was first used? भाई जूल्स मिकेलेट ने पहली बार रेनेसा शब्द का इस्तेमाल किया, किस वर्ष में किया? अब तीसरा प्रश्न उसी क्वेश्चन से रिलेटेड बनता है आपका कि जूल्स मिकेलेट साहब ने आखिरकार कौन से अपने कार्य में, राइटिंग में रेनेसा शब्द का इस्तेमाल पहली बार किया। तो आपके ऑप्शन में रखता हूं history of Italy, history of France, Histoire de France और none of the above. And the right answer is option C, Histoire de France. अगर हम इसको इंग्लिश में बोलेंगे तो हम हिस्ट्री डी फ्रांस कहेंगे, लेकिन चूंकि ये फ्रेंच भाषा का शब्द है और फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा हुआ है तो इसलिए इसको हिस्ट्री डी फ्रांस कहेंगे साहब। क्या कहेंगे? हिस्ट्री द फ्रांस। ठीक है साहब, हिस्ट्री द फ्रांस कहेंगे हम। ठीक। Now the next question is number 4, which type of movement, which type of movement was Renaissance? आपसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि रेनेसा मूवमेंट किस प्रकार का मूवमेंट था। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर रहा हूं, which type of movement was Renaissance? Option A psychological, option B philosophical, option C cultural, option D historical. तो साहब अगर आप मेरे वीडियो को देखेंगे रेनेसा वाले को, तो इन क्वेश्चंस के आंसर इतने आसानी से आप दे सकते हैं जैसे कि आपने ए बी सी डी पढ़ी हो। चलिए अभी तो मैं आपको आंसर दे दे रहा हूं, answer C cultural. Now the next question is, in which century the Renaissance movement started? अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि रेनेसा मूवमेंट जो है वो किस शताब्दी में आरंभ हुआ? In which century the Renaissance movement started? And the options are twelfth, thirteen, fourteen and fifteen, यानी कि twelfth century, thirteen century, fourteen century and fifteen century. And the right answer is fourteen century, option C. Now the next question is, in which century Renaissance began? Sorry, ये in which country Renaissance began, sorry sorry sorry, in which country Renaissance began, यानी कि रेनेसा मूवमेंट का आरंभ जो है वो किस देश से हुआ? And the options are America, England, Ireland and Italy. चार ऑप्शन आपके America, England, Ireland and Italy. इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आप जानते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं जानते हैं तो भी आप मेरा चैनल पे मेरी लाइब्रेरी में जाएं और रेनेसा मूवमेंट का मेरा जो वीडियो है उसको आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें वीडियो देखने के बाद, जो इन चारों ऑप्शन में सही ऑप्शन होगा। Now the next question is, which movement is called the greatest movement in the history of mankind? Which movement is called the greatest movement in the history of mankind? आपसे ये पूछा जा रहा है कि मानवता के इतिहास में किस मूवमेंट को महानतम मूवमेंट कहा गया है, ग्रेटेस्ट मूवमेंट कहा गया है। And the options are reformation movement, metaphysical movement, Renaissance movement, none of the above. तो मैं आपको आंसर दे देता हूं, Renaissance movement is called the greatest movement in the history of mankind. Option C is the right answer. Now the next question is, what was the greatest wonder made by Renaissance movement? What was the greatest wonder made by the Renaissance movement? Renaissance movement के द्वारा कौन से सबसे महानतम वंडर किए गए? Option A, making people conscious. Option A, making people conscious of their own power. Option B, give power to English king. Option C, give power to Italian king और D all of the above. तो आपसे ये पूछ, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सबसे महानतम आश्चर्य का कार्य Renaissance movement ने ग्रेटेस्ट वंडर क्या किया। तो साहब मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ, Renaissance movement वो मूवमेंट था जिसने कि मनुष्य को ये बताया कि साहब आप भी शक्तिशाली हैं, आप भी शक्तिशाली हैं। You are not only the puppets in the hands of God, जैसा कि सुपरस्टिशियंस बिलीव था Renaissance movement से पहले। तो right answer is A, making people conscious of their own power. Now the next question is question number 9. Before Renaissance people were dominated by. अब मैंने इतना समझाया, उसी में आपका आंसर निकल गया था कि Renaissance से पहले लोग जो थे को वो किस चीज से ग्रसित थे। Before Renaissance people were dominated by, options are English force, Italian power, superstitions, none of the above. तो जैसा कि मैंने अभी बताया था कि Renaissance movement से पहले लोग जो थे वो समझते थे कि we are only in the we are only the puppets in the hands of God, यानी कि वो सब कैसे थे, अंधविश्वासी थे, सुपरस्टिशन से में थे। तो option C is your right answer. Now the question number 10, which country, sorry, which century is known as the death of medievalism? कौन सी शताब्दी ऐसी मानी जाती है जो कि मध्यकालीन समय के मृत्यु के रूप में जानी जाती है? फिर से मैं क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, which century is known as the death of medievalism? Options are 14th, B option 15th, C option 16th and D option is 17th. And the right answer is option B, 15th century. 15th century का मिडिल जो है वो आपका कहलाता है the death of medievalism. Now the next question is, Renaissance began with the conquest of, Renaissance began with the conquest of, यानी कि Renaissance movement जो था वह एक कॉन्क्वेस्ट के साथ शुरू हुआ। किस पर जीत के साथ? Option A London, option B Constantinople, option C New York, option D Venice. तो साहब मैं डायरेक्ट आपका ऑप्शन देता हूं, अगर आपने मेरा वीडियो देखा है वो तो आपको भी पता होगा, नहीं देखा है तो भी मैं बता देता हूं कि साहब रोमन कंट्री में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर था कॉन्स्टेंटिनोपल, जिसको कि हम हिंदी में कुस्तुनतुनिया कहते हैं। उस शहर पर तुर्किश लड़ाकों ने अपना कब्जा किया था और जब कब्जा कर लिया तो यहीं से आरंभ होता है हमारा Renaissance movement. तो ऑप्शन बी जो है आपका वो आपका राइट आंसर है, Constantinople. Now the next question is question number 12, who conquest Constantinople. देखिए वही क्वेश्चन फिर से आ गया, मैं आपको आंसर दे चुका हूँ। डायरेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए, तुर्क्स, यानी कि तुर्किश लड़ाकों ने इस पर विजय प्राप्त की थी। Now the next question is on which date Turks conquest the Constantinople, यानी कि तुर्किश लड़ाकों ने कुस्तुनतुनिया पर किस तारीख में विजय प्राप्त की थी। And the options are May 29 1453, June 29 1453, July 29 1453, August 29 1453। And the right answer is option A, May 29 1453। Now the next question is question number 14. In which country Roman scholars took shelter? In which country Roman scholars took shelter after his after this incident? आपसे ये पूछा जा रहा है कि जब तुर्किश लड़ाकों ने कुस्तुनतुनिया पर विजय प्राप्त कर ली, ये घटना घटित हो गई, उसके बाद जो रोम का शहर कुस्तुनतुनिया था वहाँ के स्कॉलर्स ने किस देश में आकर शरण ली? तो आपके ऑप्शंस में रखता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साहब, फिर से सुन लीजिए। जब कुस्तुनतुनिया शहर पर तुर्किश लड़ाकों ने विजय प्राप्त कर ली, उसके बाद रोमन स्कॉलर्स जो थे उस कुस्तुनतुनिया शहर के, उन्होंने किस शहर में, किस जगह आकर, किस देश में आकर शरण प्राप्त की? तो ऑप्शन मैं आपके सामने रखता हूँ England, Italy, Scotland, Ireland. A option England, B option Italy, C Scotland and D Ireland. And the right answer is B, Italy. Now the next question is what literature these scholar took with them in Italy. आपसे ये पूछा जा रहा है कि ये स्कॉलर्स जो कि कुस्तुनतुनिया शहर को छोड़कर इटली में आकर बसे थे, वह कौन सा साहित्य अपने साथ लेकर आए थे? Option A Greek, option B Roman, option C both A and B, option D none. तो मैं आपको बता देता हूं, ये जो लोग थे, ये जो स्कॉलर्स थे, वो अपने साथ ग्रीक और रोमन दोनों साहित्यों को लेकर आए थे, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो आपका राइट आंसर है। नाउ तो next question is question number 16, what is the meaning of Renaissance? Renaissance का अर्थ क्या होता है?
What is the meaning of Renaissance? Renaissance का अर्थ क्या होता है? Recollection option A, B collection, B option reading, C collection research and D option rebirth. So साहब मैं बता देता हूं, रेनेसा का डायरेक्ट जो आंसर है वो है रीबर्थ, यानी कि पुनर्जन्म, पुनर्जागरण। तो ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर है। Now the next question is question number 17. Rebirth of classical learning of ancient Greek and Roman writers is called. यानी कि जो प्राचीन साहित्य था ग्रीक लेखकों का, रोमन लेखकों का, वह क्या कहकर बुलाया जाता है? तो उन साहब रेनेसा, उन्होंने साहब ग्रीक स्टडी, उन्होंने कहा क्लासिकल कल्चर, डी कहा रोमन स्टडी। तो डायरेक्ट साहब जब रीबर्थ की मैं बात करता हूं और अभी जस्ट पहले क्वेश्चन में बता चुका हूं रेनेसा का मीन्स होता है रीबर्थ, तो आपका ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर है Renaissance. Now the next question is, in the Middle Ages which country became a centre of Greek study and classical culture? यानी कि मध्य समय में कौन सा ऐसा देश था जो कि ग्रीक स्टडी और क्लासिकल कल्चर का एक मुख्य केंद्र बना? Now the options are A England, B America, sorry America लिखना था, एल लिख गया है गलती से, तो सिर्फ आप इसको अमेरिका समझें, सी इटली और D all of these. A England, B America, C Italy और डी ऑल ऑफ दीज। तो जैसा कि अभी मैंने आपको क्वेश्चन बताया था कि कुस्तुनतुनिया शहर के जो लोग थे वह आकर बस गए थे, शरण प्राप्त की थी इटली में। तो साहब in the Middle Ages which country became a center of Greek study and a classical culture? The right option is C, Italy. Now the next question is question number 19. Renaissance gave a new conception. Renaissance gave a new conception of man and life termed as. इस Renaissance movement ने मैन और लाइफ को एक नया टर्म दिया। उस टर्म को आपको पूछा जा रहा है कौन सा टर्म दिया? Option A humanism, option B romanticism, option C classicism और डी नन ऑफ दीज। तो साहब मैं बता दे रहा हूं, रोमांटिसिज्म ये हो गया आपका नाइनटीन सेंचुरी का आरंभ, सॉरी एटीन सेंचुरी का आरंभ। क्लासिसिज्म आपका हो गया सेवनटीन सेंचुरी का आरंभ। और जबकि रेनेसा की मैं बात करता हूं तो मिडिल एजेस की बात करता हूं, तो भाई ह्यूमनिज्म जो है वो रेनेसा का एक मुख्य कॉन्सेप्शन है। तो आंसर ए जो है वो आपका सही है, humanism. Now the next question is Humanism is applied to the revival of, humanism is applied to the revival of, humanism जो है वह किस चीज़ के रिवाइवल के लिए अप्लाइड किया जाता है? Option A Greek literature, option B English literature, option C Italian literature, option D classical literature. तो इसका राइट आंसर जो है साहब, ग्रीक हो, इंग्लिश हो, इटालियन हो, ये तो अलग-अलग देश को संबोधित करते हैं, लेकिन क्लासिकल यानी कि प्राचीन साहित्य को, तो ह्यूमनिज्म जो है वो क्लासिकल लिटरेचर को अप्लाइड का होता है, तो इसलिए ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर है। Now the next question is, बहुत बड़ा काम हुआ साहब रेनेसा एज में। आप प्लीज इन क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद मेरा जो वीडियो है Renaissance movement का, प्लीज उसको एक बार जरूर देख लें, इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएँगे। Now the next question is question number 21, the invention of printing press took place in, यानी कि प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कब हुआ, sorry took place in, in, जो प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ है वह किस देश में हुआ? And the options are France A, B England, C Germany and D Italy. तो राइट आंसर इज, जब मैं बात करता हूँ लगातार Renaissance movement की, तो सब कुछ इटली से प्रारंभ होता है, लेकिन प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार जो है वो जर्मनी में होता है। ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर है। Now the next question is question number 22, which movement had the purpose to reform society and religion from corruption? कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है हिस्ट्री ऑफ English literature में, जब हम अंग्रेजी साहित्य की बात करते हैं कि कौन सा मूवमेंट ऐसा है जिसको कि एक उद्देश्य के साथ रिफॉर्म करने के लिए लिया जाता है, सोसाइटी के सुधार के लिए, धर्म के सुधार के लिए, वो भी भ्रष्टाचार से। तो मैं ऑप्शन आपके सामने रख रहा हूँ, pre Raphaelite, B Reformation, C Renaissance and the D metaphysical, and the right answer is Renaissance movement, option C. Now the next question is, who establish the first printing press in England? कौन सा ऐसा बंदा था जिसने कि प्रिंटिंग प्रेस पहली बार एस्टेब्लिश की इंग्लैंड में? And the options are William Wordsworth, B William Thorpe, C William Caxton and the D none of the above. एक बार पुनः मैं रिपीट करता हूं, William Wordsworth, Thomas Thorpe, William Caxton and none of the above. And the right answer is William Caxton, option C या जो है वो आपका राइट आंसर है। Now the next question is, in which year William Caxton establish the first printing press? आपसे इसी से कनेक्टेड क्वेश्चन पूछा गया कि किस वर्ष में विलियम कैक्सटन साहब ने पहली प्रिंटिंग प्रेस जो थी वह इंग्लैंड में एस्टेब्लिश की। And the options are A 1474, B 1475, C 1476 and D 1477। And the right answer is 1476, option C आपका राइट आंसर होगा। मैं फिर से कह रहा हूं, इन 30 क्वेश्चन को आप लिख लें और बस एक बार मेरा Renaissance movement का वीडियो देख लें, मैं गारंटी लेता हूं आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये सभी क्वेश्चन आपको उस वीडियो में एक साथ मिल जाएंगे। Now the next question is question number 25। Who marks the arrival of Renaissance in England? Who marks the arrival of Renaissance in England? यानी कि किसको प्रतीक के रूप में लिया जाता है इंग्लैंड में रेनेसा पहुंचने के? Option A Shakespeare, option B Milton, option C Chaucer and option D Marlowe. तो साहब मैं बता दूं ऑप्शन सी चौसर, क्योंकि चौसर साहब अपनी लाइफ में फोर्टीन सेंचुरी में दो बार इटली गए, वहां से उन्होंने बहुत कुछ सीखा और अपनी राइटिंग में उन्होंने वो सब कुछ व्यक्त किया है। तो डायरेक्ट इसका रिप्लाई है ऑप्शन सी चौसर साहब। Now the next question is question number 26। Which age in English literature is known for the for the flowering of Renaissance? अंग्रेजी साहित्य में ऐसी कौन सी एज है जो कि रेनेसा के फलने फूलने की एज मानी जाती है, फ्लावरिंग की एज मानी जाती है? Option A Chaucer's age, option B Elizabethan age, option C neo classical age, option D romantic age. तो साहब मैं डायरेक्ट इसका रिप्लाई देता हूं, चौसर साहब से स्टार्ट जरूर हुआ है रेनेसा इंग्लैंड में, लेकिन फ्लावरिंग टाइम जो है वो एलिजाबेथन एज माना गया है रेनेसा का इंग्लैंड में। तो साहब ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर हो। Now the next question is question number 27। Humanist education was based on the study of dash humanities. अभी मैंने बताया था रेनेसा से एक नया टर्म निकला जिसको हमने ह्यूमनिज्म कहा। अब आपसे उसी से कनेक्टेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि humanist education was based on the study of dash humanities. कितनी, अ, जो है उन स्टडीज पर आधारित है मानवता की? Option A 3, option B 4, option C 5 and option D 6। And the right answer is option C 5। Now the next question is Who wrote the works Discovery of the New World? साहब इसी रेनेसा पीरियड के टाइम पर एक वर्क लिखा गया, नाम है discovery of the new world. आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि discovery of the new world की रचना किसने की? Options are Chaucer, option B Shakespeare, option C Christopher Columbus and option D none. Direct answer मैं देता हूं साहब, जब डिस्कवरी की बात करता हूं तो डिस्कवरी शब्द कोलंबस साहब से जुड़ा हुआ है and the right answer is Christopher Columbus. Now the next question is question number 29. Which movement has the purpose to make the English king free from the influence of Roman Catholic Church? कौन सा मूवमेंट ऐसा चला जिसका प्रमुख उद्देश्य था इंग्लैंड के राजा को रोमन कैथोलिक चर्च के प्रभाव से मुक्त करना? Options are Pre Raphaelite, Reformation, Renaissance and metaphysical. जब मैं रेनेसा की बात कर रहा हूं तो नेचुरल सी बात है रेनेसा मूवमेंट होगा। ऑप्शन सी जो है वो आपका राइट आंसर है। Now the next question is who wrote the work Prince? ये आपका इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। Who wrote the work Prince? एक वर्क लिखा गया साहब इसी टाइम पर जब रेनेसा मूवमेंट चल रहा था और नाम था वर्क का प्रिंस। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि प्रिंस वर्क किसने लिखा? And the options are A Marlowe, B Bacon, C Chaucer and D Machiavelli. And the right answer is Machiavelli, option D जो है वो आपका राइट आंसर है। ऑप्शन डी जो है वो आपका राइट आंसर है मैकियावेली। तो आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको 30 क्वेश्चन की श्रृंखला दी जो कि हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर से संबंधित है और वो भी रेनेसा मूवमेंट से। तो बात आज मैं आपको बस इतना कहना चाहता हूँ कि अब तक मैं वीडियोस दे रहा था, 14 वीडियोस दे चुका हूँ शेक्सपियर के। कल मैं आपको मिल्टन साहब से कनेक्टेड जो चौसर साहब के बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं उनके बारे में मैं आपके वीडियो दूंगा। सॉरी, शेक्सपियर साहब के बाद जो मोस्ट इम्पोर्टेंट राइटर हैं मिल्टन साहब, उनसे कनेक्टेड वीडियो दूंगा। लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर की अगर जब मैं बात करता हूँ तो सबसे बड़ा जो इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट जो टाइम है उसको रेनेसा कहा गया है। तो प्लीज़ यहाँ से मैंने ये स्टार्ट किया है और मैं गारंटी लेता हूँ मैक्सिमम क्वेश्चन अगर रेनेसा से पूछा जाएगा कोई भी क्वेश्चन तो जो 30 क्वेश्चन मैंने दिए हैं यहाँ से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे। कल मैं आपको एक हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर से कनेक्टेड एक और वीडियो दूंगा और मैं, मैं लगातार ये क्रम चलाता रहूँगा। बस आपको इतना करना है, मेरे वीडियोस को लास्ट तक देखना है, नोट्स बनाने हैं। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करना है। और अब तक अगर आपने मेरा channel Drishya success academy subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरे जो नोटिफिकेशन है वीडियो डलने के वो सबसे पहले आपके पास पहुंच सकें। Thanks for watching. Good night, sweet dreams.